SGE search generative experience, Google ने ढोल ताशे के साथ अपने एआई अवतार की झलक हम सबको दिखाई। गूगल के मुताबिक SGE search users को उनके सर्चेस के नेचुरल और सटीक आंसर एक ही सर्च में दे सकता है बिना दसियों वेबसाइट्स पर जाए। And just in case search users अभी भी इस बेहतरीन टेक्नोलॉजी से इंप्रेस ना हुए हों, उन सबको ये सब अलग-अलग कलर के बॉक्सेस में दिखाया जाएगा। बट टम टमाटम टम टमाटर खाएं हम। गूगल के बच्चे जितना SEO नहीं जानते हैं उतना हम SEO को पता है। हम सब इस चीज़ को पहले दिन से शक कर रहे थे और वही हुआ एट लास्ट, बहुत बुरी तरीके से हुआ। गूगल का SGE पहले दिन से ही वेबसाइट से कंटेंट चुराता हुआ पकड़ा गया। आज के वीडियो में हम SGE के नेचर को देखेंगे, इसके बिहेवियर को समझेंगे और आगे क्या हो सकता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ब्लॉगिंग, SEO का भविष्य वगैरह वगैरह जो नेचुरल क्वेश्चंस होते हैं। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम SGE का इन डेप्थ एनालिसिस कर रहे हैं और आप कर रहे हैं एनालिसिस आज के स्पॉन्सर का जो है Notix. Notix एक पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जो डेस्कटॉप और मोबाइल दोनों पर काम करती है और Notix की यूनिक इन हाउस टेक्नोलॉजी आपको देती है बेटर सब्सक्रिप्शन रेट और बेटर डिलीवरी रेट। Notix से आप वेब और इन ऐप पुश नोटिफिकेशन भेज सकते हैं। आप ऑडियंस को उनके टाइम जोन के हिसाब से टारगेट कर सकते हैं ताकि ऐसा ना हो कि ऑडियंस को आप नोटिफिकेशन आधी रात को भेजें। और इसके अलावा आप real time stats, API integration और बहुत सारे फीचर्स भी पाते हैं। You can try Notix without removing your current push notification provider. And best thing क्या है, थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स के नीचे Notix एब्सोल्युटली फ्री है और अगर आप मोनेटाइजेशन प्लान ले लेते हैं तो फिर आपको Notix से रेवेन्यू भी आ, मिलेगा। So try Notix today. ये है शॉपिंग ग्राफ और ये है कन्वर्सेशन को कंटिन्यू रखने का बटन। ये रिलेटेड कन्वर्सेशंस को करने का बटन है जिनके जरिए गूगल आपको हिंट दे रहा है कि आप नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं। यह है इस आंसर के लिए फीडबैक बटन्स एक बार फिर से ऊपर आते हैं। अगर हम इस एक्सपैंड बटन पर क्लिक करें तो हम देख सकते हैं कि आंसर का कौन-कौन सा पार्ट किस-किस यूआरएल से टीपा जा रहा है। सो ये है SGE। एक एक करके देखते हैं कहाँ पर क्या क्या है, इसे क्या कहा जाता है। ये है गूगल का एआई जनरेटेड आंसर और ये है वो लिंक्स जिससे इस आंसर को बनाया गया है। ये तीन से ज़्यादा हैं, आप थोड़ा सा कैरोसेल को मूव करके देख सकते हैं। अभी हम इस पॉइंट पर आते हैं थोड़ी देर में, इसके कुछ एग्जांपल्स अभी हम वीडियो में आगे देखेंगे, बट एक बार फिर से अपने सर्च टर्म पर आते हैं। यहाँ पर आपको शॉपिंग ग्राफ दिखाई दे रहा है एंड अगर आप इन शॉपिंग रिजल्ट्स में से किसी एक पर क्लिक करें तो आपको प्रोडक्ट पेज यहीं इसी विंडो पर पॉपअप के अंदर दिखाई देने लगता है। नाउ अगर आप इस product box in a popup को ध्यान से देखें तो ये लगता है कि रियल पेज ही है, इमेजेस हैं, बाय बटन है, टेक्स्ट है, रिव्यूज हैं, बट कुछ भी ओरिजिनल नहीं है या फिर किसी एक पेज से ही नहीं टीपा जा रहा है। ये शॉपिंग बटन्स अलग-अलग वेबसाइट के हैं, ये टेक्स्ट इन्हीं में से एक वेबसाइट से टीपा गया है और रिव्यूज़ भी अलग-अलग वेबसाइट से हैं। इनमें से कुछ वेबसाइट्स के तो बाय बटन भी यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं लेकिन रिव्यूज़ दिखाई दे रहे हैं। नाउ अभी मैंने इन पेजेस में से एक को क्लिक किया था एंड हमने प्रोडक्ट पेज को देखा, right. So at least you can say कि चलो वेबसाइट को ट्रैफिक तो मिल रहा है। And I have to say something interesting here. Google ने अभी एक्चुअली में एक ईमेल करके सभी मर्चेंट्स को इनवाइट किया कि वो यूजर्स को सर्च रिजल्ट से सीधे चेकआउट पेज पर भेज सकते हैं, जिसका मतलब है कि यूजर्स प्रोडक्ट पेज को टोटली बाईपास कर लेंगे। Maybe next year Google option देगा कि भाई चेकआउट भी हम ही कर लेते हैं, अपना रख लेते हैं, आप सीधे अपने अकाउंट में पैसा ले लो। नाउ ये तो था प्रोडक्ट पॉपअप का हाल। लेट्स सी कि जो ये कंटेंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो किस किस साइट से आ रहा है। ये थी एक कमर्शियल क्वेरी, अब कोई इंफॉर्मेशनल क्वेरी करके देखते हैं। Puppy feeding tips, detailed answer are here, expand button को क्लिक करते हैं तो सोर्स भी दिखाई देने लगता है। एंड अगर एक सेकंड के लिए पेज पर विजिट करके देखें तो वही सेम हाल है, कंटेंट को सीधे सीधे उठाकर कॉपी पेस्ट किया जा रहा है। नाउ यहाँ एक चीज़ गूगल सही कर पा रहा है, गूगल का SGE सिस्टम अलग अलग वेबसाइट से जब सेंटेंसेस को उठाता है तो उनके वर्ड्स भी नहीं चेंज कर रहा है, विच इज़ लेजी. बट अगर अलग अलग सोर्सेज से कंटेंट उठाया जा रहा है तो भी कंटेंट को लेकर ऐसा आंसर बनाया जा रहा है जो पढ़ने में, एक बार पढ़ने में अधकचरा सा फील नहीं होता है। आई I mean mean, कल को अगर कोई नॉन SEO बंदा इस आंसर को, इस नॉर्मल से आंसर को, टेक्स्ट को देखता है, पढ़ता है, तो उसे ये फील होगा कि ये एक वेल रिटर्न आंसर है। एंड यही प्रॉब्लमेटिक पार्ट भी है। गूगल का साइड ये है कि वो टेक्निकली आंसर्स के साथ में सोर्सेज दे रहे हैं, बट ऐसे सोर्सेज और क्रेडिट का अचार डालेंगे जब इस पर आने के लिए यूजर को एक बटन पर क्लिक करना पड़ता है, फिर अंदर जाकर दिखाई देता है ये पेज में स्क्रॉल करने पर। वो भी एक तरफ गूगल ये कह रहा है कि सर्च यूजर्स के पास इतना टाइम नहीं है कि वो सर्च रिजल्ट्स में से वेबसाइट की जो यूआरएल आ रहे हैं उन पर क्लिक करके जाकर पूरा आर्टिकल पढ़े, इसलिए हम यहीं फ्रंट पर एआई जनरेटेड कंटेंट बनाकर दिखा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ इस इंफॉर्मेशन का सोर्स देखने के लिए यूजर क्लिक करेगा इस बटन पर, तब उसे जाकर दिखाई देगा। तो सर्च यूजर इंफॉर्मेशन के लिए वेट नहीं कर सकता है, लेकिन उसका सोर्स देखने के लिए वेट कर सकता है, क्लिक कर सकता है। नाउ ये सब देखकर दिमाग में अगेन सवाल आना नेचुरल है कि भाई SEO का क्या होगा, ब्लॉगिंग का क्या होगा, क्या स्कोप बचा है या नहीं है। आई पर्सनली फील कि SGE या AI सिस्टम्स SEO को खत्म नहीं करेंगे, बल्कि उसे और उसकी वैल्यू को और बढ़ा देंगे। ब्लॉगिंग पर अभी आते हैं एक मिनट के अंदर। SEO का रियल गोल हमेशा से फिक्स था, बड़े से इंटरनेट में से अपनी वेबसाइट के लिए ऑर्गेनिक ट्रैफिक को लाना अपनी वेबसाइट तक और कन्वर्ट करना। जो भी वेबसाइट का गोल है, चाहे वो वीडियो दिखाना हो या फिर सामान बेचना हो या फिर न्यूज़ देना हो, जो भी आप अपनी वेबसाइट पर अचीव करना चाहते हैं वो करवाना अल्टीमेटली ऑर्गेनिक ट्रैफिक से, वही SEO का गोल था। नाउ AI ने क्या किया है कि बस इस क्लियर रास्ते में कई सारी गलियां जोड़ दी हैं। अब यूजर सिर्फ गूगल से नहीं आ रहा है, मे बी वो ChatGPT के आंसर से आ जाएगा, मे बी बिंग चैटबॉट के आंसर से आ जाएगा, मे बी किसी और एआई टूल से आ जाएगा ट्रैफिक, लेकिन अल्टीमेटली आपका कंटेंट ही इस ट्रैफिक को बुलाएगा आपकी वेबसाइट पर, चाहे जिस बहाने से आए, और आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो SEO is not just important, बल्कि उसकी वैल्यू अब और ज्यादा बढ़ गई है।
दूसरी बात रही ब्लॉग्स की, तो ऐसा लग रहा है कि इंफॉर्मेशनल ब्लॉग्स का ट्रैफिक डाउन होगा, बट आई बिलीव जो रियल ब्लॉग्स हैं, जो कंटेंट को डिटेल में यूजर की क्वेरी के अकॉर्डिंग लिख रहे हैं, उनको बहुत सिग्निफिकेंट लॉस नहीं होने जा रहा है। बिकॉज जो एकदम बेसिक क्वेरीज होती हैं like how old is Amitabh Bachchan, उसका आंसर बाहर ही मिल जाएगा SGE में। फीचर्ड स्निपेट भी ये आंसर इस टाइप की सिंपल क्वेरीज को आंसर कर रहे थे। लेकिन जो डिटेल्ड लॉन्गर क्वेरीज हैं जिनके लिए रीडर आपके ब्लॉग्स पर आते हैं, वो SGE पर नहीं मिलने वाला है। सो जो ब्लॉग्स बहुत ही एवरेज इंफॉर्मेशन या फिर शॉर्ट टॉपिक्स को, जिनकी लाइफ बहुत शॉर्ट होती है, ऐसे टॉपिक्स को कवर करना चाहते हैं, अपने ब्लॉग्स में टारगेट कर रहे हैं, उनका लॉस होने के चांसेस ज्यादा हैं। लेकिन जो ब्लॉग्स डिटेल्ड कंटेंट लिखते हैं, लॉन्ग लास्टिंग कंटेंट बनाते हैं, स्क्रीनशॉट, इन्फोग्राफिक और वीडियो से अपने ब्लॉग्स को एनरिच करते हैं, उनका लॉस होने के चांसेस कम है। बिकॉज गूगल का ये जो फ्रैंकेनस्टाइन आंसर टाइप का है ना, ये यूजर्स की छोटी क्वेरीज को भले सेटिस्फाई कर दे, हाउ टू स्टाइल के डिटेल्ड आर्टिकल्स, इंस्ट्रक्शनल कंटेंट या फिर डीप एनालिसिस को मैच नहीं कर पाएगा। सो मे बी गूगल का जो ये SGE सिस्टम है वो कुछ खास तरह के जो बहुत ही सिंपल लेजी ब्लॉग्स होते हैं उनको इफेक्ट करे, लेकिन डिटेल्ड ब्लॉग्स को, एक्चुअल रियल ब्लॉग्स को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं करेगा एंड SEO की वैल्यू को बढ़ाने वाला है। सो ये तो था SGE का एक डिटेल्ड एनालिसिस। आपका SGE के बारे में क्या मानना है कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में जल्दी। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.